हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं माइक्रोबियल एंड फार्मिंग में microbial inoculants के बारे में। तो कुछ माइक्रोब्स होते हैं जिनके पास इनोक्यूलेंट रहते हैं, वो फर्मेंटेशन के प्रोसेस से फॉर्म होते हैं। और ये इनोक्यूलेंट जो रहते हैं ये सीड्स पे स्प्रे किए जाते हैं और कुछ इनोक्यूलेंट सीधे प्लांट्स में छोड़ दिए जाते हैं। और जो माइक्रोब्स रहते हैं इनोक्यूलेंट में, इनोक्यूलेंट मतलब कि पीस, मतलब कि एक पार्ट हो गया माइक्रोब्स का। तो ये पार्ट जब प्लांट्स में हम लोग छोड़ देते हैं तो ये क्वालिटी इम्प्रूव कर देते हैं वेजिटेरियन फूड्स की खास करके। तो इसमें कुछ सॉल्यूशंस होता है, जैसे एजोटोबैक्टर होता है और आर्टिफिशियल नाइट्रोगिनाइस होता है, जो कि ऑर्गेनिक फार्मिंग में यूज़ होता है। तो soil pollution chemical fertilization fertilizers के कारण होता है, तो इसीलिए हम लोग केमिकल फर्टिलाइज़र्स को यूज़ ना करके यूज़ करते हैं microbial inoculants. तो फ्लोरोसीटामाइड के जैसे हम लोग केमिकल्स का जब सॉइल में यूज़ करते हैं तो ये सब हार्मफुल हो सकते हैं बाकी सारे प्लांट्स के लिए और ह्यूमन के लिए भी स्किन डिजीज़ ला सकते हैं। तो अगर हम लोग microbial inoculant का यूज़ करें तो हम लोग वही काम कर सकते हैं और फ़ायदे में कर सकते हैं। तो इससे स्किन डिजीज़ भी नहीं होती हैं, बाकी प्रॉब्लम्स भी नहीं होती हैं और आसानी से काम हो जाता है। तो ये था हम लोगों का microbial inoculant.